तो कैसे हैं दोस्तों आप सब अपका स्वागात है फिर से हमारे चैनल मेग इडीजी हैस्टेक सी पे हम लोग बात कर रहे थे उन्हें सीरीज ओफ वीडियो पार्ट फाइव को लेका है गैस़ी प्रोग्रामिंग गेटिके बेस्ट फिप्टी कोशन संते 50 से बहुतr साहता हो जाएगे फिक इस वीडियो में हम लोग कुछ बहुत इस अच्छी कोशन देखने वал एं हैं इस वीडियो में तो मोईां जो कोशने इस यहां पर discussion करने वाले हैं कि question by question यहां पर discussion करेंगे तो बिना देरी के मैं start करता हूं अपने वीडियो को तो हमारा first question जो आ रहा है वो bitwise not operator के उपर है एक main function है वहाँ पर दो variable है int type A is equal to 15 उसको initialize कर दिया गया है B एक दूसरा variable है जो की store कर रहा है क्या store कर रहा है negation मतलब not operator bitwise not operator of A और print कर रहा है वहाँ पर value of B मतलब pull मिलाके वह value अमनों print कर रहा है bitwise not operator use करें A मतलब pull मिलाके वहाँ यह काम करना है कि 15 का bitwise not operator bitwise not को print कर देखें तो वह दीगे bitwise not operator कर तक है bit by bit जैसे अगर 15 है इसको अगर हमनों binary में लिखें तो bit by bit 1 को 0 में change करेगा और 0 को किस में change करेगा 1 में change करेगा तो आपनों को यहाँ पर 15 अगर यह है तो इसका output निगाल के लिए सबसे पहले हमान लेते हैं हमारा compiler है वो int को 2 bytes देता है इसका मनलब कितने bit कितने bit देगा 16 bits 2 into 8 ठीक है 2 into 8 16 bits तो यह compiler क्या करेगा यह 15 को 16 bits में change करेगा यह कुछ ऐसा एक दो थी चार्ट और छे जार्ट आर्ट तरस ग्यारा बारा और यह चार्ट यह 15 यह 15 को ऐसा अब जैसी हम लोग यह क्या हमनों का 15 है अगर हम लोग क्या किये इसमें निगेशन लगा दिये तो bit wise not operator bit wise not क्या करेगा यह 0 को 1 में convert करेगा और 1 को 0 में convert करेगा तो यह क्या हो जाएगा एक दो तीन चार्ट पांट छेज़शा आट नो दस ग्यारा बारा एक दो तीन चार्ट यह हो जाएगा अमनों का answer इसका चेक है अब इस answer को हम लोग को यहाँ प्रेंट करना है यह जो पहला जो digit होता है यह हम लोग को बताता है sign यह इसका मतलब अगर 1 हुआ तो वह बोलता है कि negative होगा और 0 हुआ तो वह हम लोग कुछ को माने की कि वह positive number है तो यहाँ पर पार है इसका मतलब हमारा जो output आने माला है वह obviously क्या होगा negative होगा तो यह बचा कुछ है यह हम लोग को देगा magnitude यह हम लोग को देगा magnitude आप कैसे देगा magnitude तो आपनों को क्या करना पड़ेगा 2s complement निकाल लेंगा 2s complement निकाल दिये तो आनलों को मिल जागा magnitude और उसमें 1 को add कर दो तो 2S complement आ जागा तो इसमें हम लोग करते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14 यह हो गया हम लोग का क्या 1S complement अब इसमें अगर हम लोग 1 add कर दिये तो यह हो जागा 2S complement 1, 1, 0, carry 1, 1, 1, 1, 0, carry 1, 1, 1, 1, 0, carry 1, 1, 1, 0, carry 1, 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 इसमें किता है हम लोग का देंकर दें 2, 4, 8, 16 तो इसका मतलब 16 वाला active है 1 है 16 is the correct answer तो यह हो जाएगा minus 2 ने आलत answer और यह 16 तो यह होगा हम लोग का output मतलब की negation of मतलब bitwise not operator अगर लगा दिया जाए तो इसका value हाथ है minus 16 moral of the story हम लोग को यह याद रखना है कि अगर n number है इस पे अगर हम लोग क्या कर दें bitwise not लगा दें तो इसका answer जो आता है तो क्या आता है n plus 1 मुले आता है साथ ही साथ minus 1 आता है तो यह हम लोग को याद रखना है ठीक है पूर यह सिंपल से यहाँ पे logic का बेट वाइस not operator का यहाँ पे concept है तीक है अगला question दिखे है अगला question दिखे हैं लोग यहाँ लाइक A, B to positive integer which of the following operation correctly relate divide operator और modulus operator थीक है यहाँ चार option है इन उने बीच में correct relation बताना है ऐसे type की जब भी question आपको दिखें आपको correct relation बताना है इस type के options दिखें तो कुछ नहीं करना है objective approach यही बोलता है कि तुरंट इसको solve करने के लिए हमनों क्या करें option को तुरंट check करने के लिए हमनों को assumption करने है A और B को मान लिए तुरंट A को मान लिए कुछ भी मान सकते हो जो भी मान करें A को माल लिए 4 तुरं B को माल लिए 2 कि जो मन की हो माल लिए अब ऐसा number ही choose करना वो आपको समझ ना आ जाएगा कि जब आप option में check करेंगा तो आप ऐसी ही समझ चाहेगी क्यों मैं 4 या क्यों 2 लिए कोई अगर मैं A divided by B अगर करता हूं A divided by B तो obviously answer क्या आएगा 2 आएगा A modulus B करूं में तो obviously answer क्या आएगा दीरो आने माल है तो अगर मैं check करता हूं तो यहां पर मैं first option को अगर मैं check किया B is equal to B is equal to मतलब 2 क्या equal है इसके A divided by B A divided by B A divided by B मतलब 2 into C यहां पर आगया है C का value कि आपने को कुछ भी assume करना पड़े है C मालने को 1 है 1 Plus अब C जरूरी नहीं है 1 1 भी हो सकता है कुछ भी हो सकता है 1, 2, कुछ भी आप ले सकते है C मैं माल लेता हूं 1, 2, कुछ भी हो सकता है Plus A modulus B A modulus B करता है 0 अब यहां पर C को मैं माल लिया तो यह relation income चाही हा अगर मैं यहां पर C कुछ और लेता है तो यह relation का आप बिल्कुल गलत आता है इसका मतब A option चाही नहीं है तो C को अगर मैं 2 ले देता तो बिल्कुल गलत थे तो A option गलत है हमारा अब आपनों B option को check करते है A is equal to मालब 4 is equal to A divided by B इसका मालब 2 into B into B B के तरह मालब 2 plus A modulus B जोगी 0 Obviously 4 is equal to 4 आ रहा है बिना देखे आगे check ही नहीं करना B option सही है ठीक है यह था इसका एक्क्तम सिंपल सा logic इसी question था अबस यहां भी objective approach में बता रहा है ऐसे question आए तो हमेशा assumption लेना है Assumption लेने में भी फूरा सा हमने को दिमाग का यूज करना है कि अगर assumption लिये हैं तो कहीं हो criteria को mismatch ना करे question के हिसाथ से वो चीज़ हमने को ध्यान में रखना है अगला question देखते हैं तो अगला question देखते हैं हम लोग एक्दम छोटा सा एक्दम कोशन है कुछ ऐसा एक variable है int type का x y is equal to 2 दिये है z type का int type का variable है a भी एक variable है एक expression दिये है इस प्रकार का हम लोंको बताना है इसका output क्या है एक्सम सूदो को type का लिख रहा है तो देखें यहाँ पे कि अगर यहाँ पे x is equal to y into is equal to 2 इस line का मतलब क्या होता है इस line के यह होता है y is equal to y into 2 अभी y मेरा किता है 2 है तो क्या हो जाएगा y is equal to 2 into 2 2 into 2 क्या हो जाएगा 4 हो जाएगा इसका मतलब y का value हो गया 4 इस statement का मतलब हो गया 4 प्लस यह क्या है यहाँ पे कौनसा operator है assignment operator है assignment operator क्या करेगा इसका value इसको लेगा और यह इसका value इसको देगा y का value है 4 देखें उनोंका y का value किता हो गया 4 है ना यहाँ पे y का value है 4 तो यह इसको दिया 4, यह इसको दिया क्या हो गया 4, तो Z का पर लिए 4 हो गया, इस पूरे expression का value निता हो गया, 4 प्लस 4 किता आजा है, 8 आजा है, ठीक है, और हम नग क्या करतेंगे, A option टिक कर देंगे, जो कि बिल्क की गदत हो जाए, क्यों ऐसा गदत हो गया, जहां क्या रख पर य' क का value होता है 2, तो यहां पर y का value हो गया 2, अब 2 हो गया 2, अब यहां पर य इक वल्य हो गया 2, अब यहां पर आया, 7 पूरी की पूरी तरीके से तरीक की युपर करता है कि युझा है को का स्वच्ट कोशन प कुछा गर्तिकtin अगला कोशन देखे हैं बहुत ही पूशन बेस्ट एक बहुत ही अच्छा सो कोश्चन है, क्या है कोश्चन, अगर n का value है 3, तो output इस statement का क्या होगा, ठीक है, यहां पे clear clear concept हम लोगों बताना है, pre increment operator और post increment operator का, तो अगर दोनों एक साथ अगर use हो रहे हैं, ठीक है, एक साथ अगर हम लोग use करें तो इसका answer क्या होगा, तो क्या करेंगे हैं वोगे इस output बताने के लिए, n का value कितना है, उन्यक्ता 3 है, 3 है, उसके बाद फिर क्या होगा, n++ किये, n++ का मतलब क्या होता है, पहले use कर लो, फिर change कर लो, use कर लो, youse कर लो मतलब 3 print हो जाना चाहिए, ठीक है, उसके फिर change कर लो, change कर दो, तो मतलब N का value up हो जाएगा, कितना 4 हो जाएगा ऐसा उसके बाद फिर आगे आते हैं हम लोग इस पे यह क्या होता है पहले change कर दो इसको change कर दिये क्या हो जाएगा यह 5 अब इसको use कर दो use कर दिये तो यह क्या हो जाएगा 5 अब यह ऐसा print होगा इसके लिए है, पहले print होता है, फिर यह print होगा तो answer क्या हो जाएगा 3,5 एक option देखेंगे अब बिल्कुल टिक कर देगा confidence लगों खोलेंगे, अब नोगा answer सही है जो कि क्या होगा बिल्कुल गलत हो तेखें, क्या होगा बिल्कुल गलत यह क्या होगा, बिल्कुल गलत क्यों गलत होगा, यहां पर MPQT प्रॉब्लम आ रही है हमारे इस solution में यहां पर इस पर बाद depend नहीं करता है यह कैसा output, कैसा pre increment कैसा post increment, जो भी है यह इस पर depend करता है compiler जो है, जो ज्यादा compilers होते है maximum number of compiler वो कहले, stack का use करते है stack का use करते है कोई भी evaluation करने के लिए pre increment, post increment evaluation करने के लिए stack ही use होता है, तो stack use होगा, सबसे पहले stack में कॉन जाएगा here expression, n++ फिल कॉन जाएगा, plus plus n, प्री increment फिर जाएगा, तो जो जो evaluation होगा, तो पहले evaluation नहीं होगा पहले evaluation किसका होगा, इसका evaluation पहले होने आला है, first इसका evaluation होगा, फिर किसका evaluation होगा, secondly इसका evaluation होने वाला है, देखें, ये चीज़ हम लोगों को ध्यान में रखना है, most of the compiler ये ही काम करते है, तो इसका मतलब, जो हम लोगों का n का value जिता है, एन 3 है, तो सबस्या के प्लस्टम का मतलब, पहले इसको change कर दो, n को 4 कर दो, फिर use करो, फिर use करेंगे, तो मतलब क्या print होगा पहले, 4 print होगा, उसके बाद फिर n प्लस्टम पह रहे, तो इसका पहले इसको यूज कर दो, एन 4 है उसको use कर दो, हम लोग का 3 option होगा, ठीक है, 4 हर 4, ठीक है, ध्यान रखनी है हम लोग इस चीज का बहुत important चीज है, कुछ-कुछ चीज़े हम लोगो बहुत अच्छे से अपने दिमाज में store कर लेगी है, most of the compiler यही काम करते है, stack तो भी evaluate करते हैं, पहले यह आला होगा, फिर यह आला होगा, अगला देखते हैं, वीडियो को continue करते हैं, बहुत अच्छा सार पोश्यन है, put care का यहाँ पर हम लोग use बताने हो लोग होगा, ठीक है, क्या है यहाँ यहाँ पर, enter i is equal to 263, put care यहाँ पर लिखा है, put care क्या होता है, कि देख सकते हैं, हम लोग put कर रहा है care को, मतलब character को क्या करता है, प्रिंट कर देता है, ठीक है, तो अगर यहाँ पर लेकिन character नहीं है, character होता जो भी, तो उसको प्रिंट कर देता है, उसमें कोई दिक्त नहीं, लेकिन यहाँ पर, enter type का एक variable है, जिसको हम लोग value assign कर दियें, और इसके आप दिर हम लोग हो रहे है, put care कर दो उसका भ bell बजेगा, ठीक है, और D option है, garbage print कर दे, तो दिख्थे हम लोग इसका क्या हो, तो जब भी हम लोग क्या करना चाहिए, अगर int को as character print कराना है, कराना है, तो क्या करना पड़ेगा, अगर मैं तो इसका as a character print कराना है, तो compiler, compiler, 8 bit ही print करेगा, किता bit print करेगा, 8 bit, 8 bits ही print करेगा, प्रिंट करेगा, ये एक चीज अपने देमाग में store कर लेंगे, ठीक है, अब देखते हैं, जैसे यहाँ पर हम लोग put care, put care आया, 263 आया, तो compiler तुरंथ क्या करेगा, इसको binary form में convert करेगा, 263 को, 263 का binary form होता है, 1, 2, 3, 4, 5, 0, और 3 bar 1, ठीक है, इसको निकाल लेंगे, अब लोग 8, 4, 2, 1, 16, 32, 64, ऐसे करके हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है, तो ये उसका binary equivalent है, तो ये binary जो equivalent है, ये क्या हो जाएगा, यहाँ चला लेकिन, यहाँ में क्या लिखा है, कि 8 bit सी print करेगा, 8 bit का मतलब, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ऐसा, नहीं, फुल्टे से किनना है, ठीक है, फुल्टे से राइट लेट चालू करेगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ये वाला, discard कर दो, ठीक है, तो ये कितना बचा, इतना, इसका मतलब क्या, य 0, 1, 1, 1, क्या है, 7, ठीक है, binary minute, decimal में convert करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 7, ठीक है, तो इसका मतलब, यहाँ पे क्या print होने वाला है, 7, 7 print नहीं होगा, put care है, put care है, मतलब, वो क्या करेगा, ask की value जाएगा, 7 का जो भी ask की value है, उसके ask की equivalent में जाएगा, तो put care, put care, अगर हम लो ask की value देखेगा, और आप अच्छे से, एक बार एक का करना, ask की table में जाके देखना, ask की table में 7 की equivalent ask की, क्या होता है, तो वो अहाँ पे आएगा, bell, bell लिखा होगा, मतलब, bell बच जाती है, तो इसका मतलब, bell बचने वाली है, इसका मतलब, options दी जाएगा, जो कि हम लोग कभी आपकी सोच भी नहीं सकते थे, तो इसका option ring का bell होगा, ठीक है, ask की equivalent को 263 क्यों नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, यह एक number को discard करना पड़ता है, 8 bit ही store करता है compiler, ठीक है, तो यह option होगा नहीं, first option तो देख की पदल चले रहे है, कि कभी हो नहीं सकता, और गार में जाएगा, यहां पर ring हो जाएगा, bell ring होगा, एक बार आप ask की table जरूर दरूर देखना, google करके देखना ask की table, एक बार आपको बता चलेगा, 7 की equivalent ask की value, जो है को क्या होता है, bell बजिती है वहां पर, यह जिता आपको नहां रखने है, अग लाउशन देखते हैं, अग लाउशन देखते i is equal to 1, i less than 15, i plus plus हो रहा है, तो सबसे पहले i 1 है, ठीक है, 1 less than 15, सही बात है, अंदर आएगा, अंदर आया, तो क्या 1 equal होता है, क्या 3 के नहीं होता है, तो else part में चला जाएगा, तो print हो जाएगा, यहां पर क्या, 1 print हो जाएगा, i का value 1, तो 1, अनलब a और b option में से होगा, c और d तो o जी सकता, अगला, फिर कहां जाएगा, यह for loop के पास गया, ठीक है, यह कुछ ऐसा है न, यह लिखा नहीं, यह कुछ ऐसा है, ठीक है, यह program का fragment है, परस उसको हमें को output के form में बताने, अगला क्या होगा, अगला 2 हो जाएगा, i का value, एक बढ़ गया, 2 हो गया, 2 less than 15 सही बात, 2 equal to equal to 3, ठीक है, गलत है यह भी चीज, तो फिर यहाँ पर आएगा, print हो जाएगा, i का value, मतलब क्या print हो जाएगा, 2 print हो जाएगा, फिर एक बढ़ गया i का value, 3 हो गया, 3 less than 15, सही बात, 3 is equal to equal to 3, सही बात है, तो continue करने बोल रहा है, यह continue करने, मतलब यह इस बार य तो 4, 3 से बढ़ के 4 हो गया, 4 less than 15, सही बात है, 4 equal to equal to 3, गलत, else part उपने जाएगा, i का value प्रिंट हो जाएगा, 4 print हो जाएगा, i का value बढ़ गया, किता हो जाएगा, 5 हो जाएगा, 5 less than 15, सही है, 5 equal to equal to 3, गलत है, ठीक है, फिर यह नीचे आएगा, अच्छा, 1 सहीं, 1 सहीं, 1 10, 6 isso fish and xém, 1 आएगे, यहाँ पर 15, कैसी यहीं नहीं है, 5 का, सिदिक है, 15 नहीं है, 5 सहीं जोसर नहीं पर उसन प्री इंक्रिमेंट है प्री इंक्रिमेंट मतलब चेंज करो मतलब चेंज करेंगे इसको इवा क्या हो जाएगा 1 से लेकी का हो गया ये क्या हो James Honey a. फिर भी, हम क्रिम प्रीमेंट है ये जाएगा स्प्रेशन हो खो एक शब करता है आप्शन हों है, नमों को फॉस्ट्ट ऑप्शन सही है, ठीक है एकला फॉष्ट लिए है चिट्ट-बिंको सा पोष्चन है, ठीक है जल्दिस को लेग देठें एक A is equal to 4, B is equal to 6, दो values है %D, यह assignment operator बोल रहा हूं equal operator यहां पर यूज़ गया है, equal operator क्या 4 equal होता है क्या 6 के तो यह जैसी है यह गलत है गलत है तो यह क्या print देगा मतलब गलत है तो 0 मतलब false और सही है तो true मतलब 1 तो यह 0 हो जाएगा % 0 क्या print हो जाएगा 0 print हो जाएगा 3 option correct है अगला question के साथ आते हम लोग 4 loop का equal question है बहुत अच्छा question है यहां पे make it easy लिखा लाएगा अच्छा है मैं option लिखना भूलियो फोई दिखकत नहीं है हमनों यहां पे output सीधा हमनों generate कलते हैं तो क्या है यहां पे i is equal to 1 है i is equal to 1 अच्छा चलो option भी लिखतेते हैं option है पहला option है यह make it easy दूसरा option है make it easy make it easy दो बाइप्रिंट को रहा है third option है उपका easy make it और fourth option ले लेते है none तो देखिए i is equal to 1 सही बात है 1 less than equal to 2 यह लिख सही है नीचे आजाएगा condition true होती है तो नीचे आजाता है यह print type लिका है print type हो जाएगा मतलब output जो होगा सबसे पहले क्या होगा make it तो है नहीं make it पहले a या b होगा option c तो ऐसी गलत होगा d none है या पर नहीं उसके बाद फिर क्या होगा यह उपर आएगा उपर आए condition की तरफ condition इधर left to right ऐसा चलेगा print type लिका easy पहले print हो जाएगा easy make it easy हो गया तीचे उसके बाद फिर क्या होगा i++ i किता था 1 है 1 चे क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा 2 हुआ 2 less than equal to 2 चही है फिर नीचे जाएगा नीचे गया तो फिर print कर देगा यह क्या make it ठीक है उसके फिर क्या होगा उपर आएगा left to right चलेगा तो यह क्या हो जाएगा easy make it easy तो दो बार make it easy make it easy make it easy यहां पर print हो जाएगा तो b option हमारा सही option है ठीक है अगला दिखे तो अगले question पर आदे हम लोग int i एक variable है i0 to 107 x0 to 5 है तो यहां पर conditional operator टर्णरी operator जिसको हम लोग जाते है उसका यूज किया गया है अगर यह statement सही हुई तो यह वारा चीज प्रिंट हो जाएगा अगर यह गलत हुई तो यह statement प्रिंट हो जाएगा ठीक है प्रीज में आपे क्या होता है बोला होता है तो यहां पे क्या x greater than 7 मतलब 5 क्या greater than 7 है नहीं है इसका मतलब यह नहीं चले जाला क्या चलेगा यह चलेगा तो क्या होगा % c, i i किता है जोग का i है 107 तो ऐसा लिखना है % d होता तो यह क्या हो जाता 107 प्रिंट हो जाता लेकिन यहां पे क्या है % c है इसका मतलब 107 के equivalent जो भी आस की value होगा आस की value ठीक है वो प्रिंट हो जाने माद है % c लिखाई को की तो 107 के according 107 के equivalent जो आस की value होता है वो होता है किसका k का अब देखिए कि 97 से start होता है small a, small t, small c, small d, small e तो 97 से करेंगे 107 किसका हैगा small k का हैगा इसका मतलब यह जो answer होगा अमिलों का यह option चाहिए होता अगर यह क्या होता ऐसा होता इस question में तो यह बात चाहिए होती 5 greater than 7 तो क्या होता प्रिंट क्या होता यह होता % d, i i कित्ता हमनों का 107 तब उस case में क्या हो जाता 10% क्या होता ंक्या क्या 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 होता बलकी एक वदी से i यह एक सब्लस प्र dol आपने प्रोप्स की शाम बढ़े सब्दों इसका फॉर्ट कहई रहे 9低 g साच dealt क्या होता सब्दों एक i नाम को वरियेवल, एंट टाइप का i is equal to 5, यहां पर do-one condition लगा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, पुट केर i plus 100, तो क्या हो जाएगा, पुट केर 105 हो जाएगा, 105, 5 plus 100, 105, उसके बाद, पुट केर मतलब 105, फिर से वही चीज आ गया, जैसे वहां पर आया था, एंट को as a character print कर रहे हैं, तो क्या होगा, compiler 8 bit ही क्या करेगा, print करेगा, यहां पर जो हम लोग binary निकालेंगे, तो 8 bit के अंदर ही आने वाला है, ठीक है, 8 bit से जादर लगेगा भी ने, वो 236, 263, जो भी था, वहां 8 bit से जादा हो रहा था, इसलिए वो question लिया गया था, यहां पर क्या होगा, इसका अगर binary देखेंगे, तो 8 bit के अंदर ही आने वाला है, 8 bit के अंदर आने वाला है, मतलब इसका हम लोग क्या print करना है, आसकी जो भी equivalent है, वो print करना है, ठीक है, तो इसका आसकी जो equivalent होता है, वो क्या होगा, A का होता है, 97, B का asset करेंगे, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, C, D, E, F, G, H, I, यह I के equivalent होता है, ठीक है 105 का आसकी क्या होता है, ठीक है 105 किसका आसकी होता है, I का होता है, तो इसका मनलब put care I, वो क्या कर देगा, I को क्या कर देगा, put कर देगा, इसका मनलब I सबसे प्रिंट हो जाएगा, put कर रहा है, put care, I हो गया, print है %D, I minus minus, print है %D, ठीक है %D, I को हमनों को क्या करना है, print करना है I minus minus, post decrement operator है, post decrement हमनों post का अच्छे सरा मनलब जानते है, पहले use कर लो, फिर change कर लो, पहले use कर लो, मनलब 5 प्रिंट हो गया, अब change कर लो, 5 प्रिंट हो गया, 4 हो जाएगा, ठीक है, I का जो अब जित्ता हो गया, अब 4 हो गया, ठीक है, बोलब जानते हो गया, 3 हो जाते हो गया, पिर कहा हो गया, 103 हो गया, 103 के G होगा, G की P Congress हो जाएगा, 3 हो जाएगा, पहले use करो एच, 6 हो जाएगा 2 हो जाएगा , इसćर Week condition W n not 열 जाएगा, 0 तो false हो जायगा, प्रष को तो पान आ जाएगा तो ऐसा कोई option आएगा, यह A option है, I5, L4, G3, आगे करेंगे तो F2, E1, आगे 0 जब हो जाएगा, तो यह बाहर आजाएगा लूपके, तो यह होगा हमारा correct output, ठीक है, तो इस video में हम लोग काफी question देखें, मैं और भी आगे इस easy type के, और भी अलग-अलग type के, अलग-अलग variety के लाओंगा, ठीक है, अभी के लिए बस इतना ही, वोप आपको यह अच्छा लगा होगा, तो अच्छा लगा होगा, तो जरूर like कीजिए, subscribe कीजिए, share जरूर कीजिए, आज के लिए बस इतना ही, thank you.